नमस्कार दोस्तों मैं सन्धीब, सुवागत है आप सभी का आज की इस नई यान्फिस वीडिओं दोस्ते आज की इस वीडिओं बात करने वाले हैं जिनका सब्जेक्ट समाथ साफ द्रहें आंप τη वीडिओ बहुत ही मिउप्पाटेंट होने वाली है क्योंकि इस वीडियो मैंने बहुत ही टॉप लेबल के question include किये हैं और साथ ही साथ मैंने पूरा का पूरा समासाथ का model question paper तयार किया है जैसा कि जैसा तैसा आपके exam में पूछा जाएगा यानि आने वाले exam में 2022 में जैसे आपका exam यानि कि जो भी question paper जो आएगा तैसा का जैसा जैसा भी exam paper होगा वैसे ही मैंने एक model question paper तयार किया है जो कि आपके लिए काफे helpful होगा क्योंकि इस वीडियो मैंने वर्स्तिनिष्ट प्रस्ण यानि कि बहुत विकल्पे प्रस्ण और सासाथ में आती लग हुत्रे प्रस्ण और लग हुत्रे प्रस्ण ठीक है लग हुत्रे प्रस्ण देग होती है यानि कि बिस्तित हुत्रे question include कि हैं यह सारे question का जो pattern है यह आने वाले exam के लिए आपके लिए काफी helpful है ये भी हो सकता आपकी जानकारी के लिए भी बता दें कि कुछ college में और कुछ university में जो exam का pattern है वो अलग हो सकता है इसके according ठीक है कुछ university में या उनके college में फस्ट एर में जो समासाफ्त्र का paper होगा उसमें objective question आ सकते हैं हो सकता है कि फश्ट यानि हिंदी के does speaking झूझ हुझे हैं उसमें धू यह स्के हो सकता हें पिहलों सब्सक्रां दिश्डेक्षी व्यानी के लिखित हो उसमें कुछ के लिए आपको अपने इनुवर्सिटी वा कोले से कॉंट्रेट कर लीजिए कि सर हमारे यहां पर एक्जाम जो होने वाले हो किस पैटर्न पर होने वाले हैं ठीक है यह जोड ध्यान में रखिएगा वीडियो में आगे बढ़ेंगे से पहले मैं आपको बता दूँ यह वीडि पर अतलग उत्रे और लगत्र बिस्तित उत्रे सभी के एंसर हम आपको बताएंगे ध्यान में रखिएगा ठीक है साथी जानकारी आपको मिलेगी वीडियो में पहला कोश्चन है कि निम्न में क्या समाजिक अस्तिक करण का अधार नहीं है पहला पर बहुब किल्पे प्रिस कि भारतिय समाज में समाजिक अस्तिक करण का प्रमुख आधार है जात प्रजात वर्ग इन में से समी तो भारतिय समाज में समाजिक अस्तिक करण का जो प्रमुख आधार है ठीक है जो प्रमुख आधार माना का यानि दो नमबर कोश्चन का राइट एंसर हो जाएगा जात लिखित में से जो अस्तिकरण का आधार है वो असमानता इसलिए राइट एंसर इनसर करेंगे ए ध्यान में रहिये सभी सभी तो इन में से बंद अस्तिकरण का जो हो जाएगा हो जाएगा इन में से सभी यानिकि D नंबर ठीक है बंदस्तिक आधका समाजिक सांसगृत्यी गोगा रखेगा अब हम बढ़ेंगे लगतर प्रसे की और धियान में रिखी को कि पूरा को पूरा मैंने मौडल केशिंट पेपर तयार किया आपके एक्जाम में हो सकता यही पैटर्ण आए ठीक है तो द्यान से समझीएके कि कूश्चन तो पहला क्वेस्ट किन है कि समाजिक गत्सील्टा के प्रभावों का वरडन करना की जो समाजिक्त सेल है ठीक है इसमें आप लोगो रभाव स्उमाजिक को पढ़ां यानिकश माजिक संगठनों पर पर ने कि जो समाजिक गत्सीलता है इसका प्रभाव वो समाजिक यूगिस संगठन है उन पे भी पड़ता है गत्सीलता व्यक्तिक ठीक है व्यक्तिक एवं प्रतियोगता की भावना को बिख्षित करती है समाजिक गत्सीलता प्राथमिक समूहों की रशना को बिखटित करती है जबकि द्वेतियक स पर इनका प्रभाव कम पड़ता है समाजी गत्सिलता ब्यक्त को उच्छ प्रस्थिती प्राप्त करने एवं ठीक है प्रतियस परधा के लिए प्रेजित करती है प्रधाव में समाजी गत्सिलता का प्रभाव की प्रभाव है उचिंगे बारे में आप लोगों को थोड़ा डीटेल में लिख देना है यहां पहलता करने के कारण करते हैं किसल्फिस समाजी कारण क्या हो सकते हैं उस आप लोगों को बता देते हैं आप धान्ट समझेगा प्रद्योंकिए अब इश्कारों की बहुलता ये भी कारण हो सकता है ठीक है निश्ठ तथा कुसलता में ब्रद्धी हुई है यानि कि जैसे समाज में गत सीलता है यानि कि समाज में बढ़ोत्री हुई जैसे समाज में पहले क्या था अब क्या होने लगा यानि सिस्टम पूरा चेंज होने लगा है तो उसके कारण ये भी हो सकते हैं कि उच्च पद पाने की इच् अरजित गुडों में ब्रद्धी अगला कारण ये भी हो सकता है कि करसी कारण ये भी हो सकता है कि पड़िगती ठीक है ठीक है पीड़ीगत पेशे से असंतोस तो यहाँ निमलिकित कारण है तो step by step आप लोगों को लिख देना है पहला जैसे कि आप लोग को सिंपल में बता देता हूं बहुत ही असान हो जाएगा पहला नंबर आप लोग डालिएगा यहां पर कि समय जिक गसलता के निम्न कारण है तो पहला आप लोग एक लखिएगा फिर दो इस तरह पहले हेडिंग दार दीजिएगा उसके बाद एक प लोग कह सकते हैं कि समाज में जैसे की बहुत सारे प्रद्दोगी संस्थान बने हैं या फिर प्रद्दोगी क्यों में उन्नत ही हुई है ठीक है ब्रद्ध ही हुई यह बहुलता है यह सब निम्निखित कारण है ठीक है समाजी गसलता की कारण है दोस्तों इन सभी का जो एं जो साब को सब्सक्राइब, लेकिन एक का होगा है, उन्का को रिभी स्थान भी हैंसर, भार ले को न Video कीयों के पड़े जाए उसका लिए करेंगे, तो आप लोग answer आराम से detail में पढ़ लीजिया करिए ठीक है इसी में अगला question है यानि कि आधिल कुत्रिय में अगला question है कि समाजिक गसिलता के mokh professional क्या होते हैं क्या हो सकते हैं ऐसा भी question हो सकता है तो मुख प्रणाम जो हो सकते हैं उनको मैं आप लोगों को एक एक करके बता देता हूं पहला प्रणाम ये भी हो सकता है कि समाजिक प्रस्थिती में फेर बदल ओके अगला जो प्रमुक प्रणाम हो सकता है कि समाजिक अंतक्रिया में धंग में परिवर्तन अगला जो प्रमुक क कुमान नेताओं में परीवर्तन अग्ला यह भी होसकता है कि यह सबी जो है इसके मुंख कारण है समाजी गशिलता के तो आप लोगों को समझ में आ तीन चार पांच आप लोगों को जो भी याद हों आपको जो भी समझ में आए पांख से या फिर फिर फाद जो भी का मुख्य परणाम लगें वह आप लोग एक पॉइंट करके लिख दीजेगा ठीक है तो अगला जो फॉर्मेट है यानि लग लग उत्रे प्रस्न का फॉर्म में आप लोगों को डेटियल में लिखना है समाजिक अस्तिकंड के सुरूप कौन-कौन से हो सकते हैं इसका एंसर आप लोगों को गूगल पे या आपके कुश्चन बेंग या बुक में मिल जाएगा वहां से पढ़ लिजेगा यह टॉप लेबल का कोईश्चन इसे नोट डा मता रहा हूं तो ध्यान से समझ के जाईएगा इसमें आप लोगों को डीटियल में लिखना है आप नेट पे सर्च करेंगे तो आसानिस मिल जाएगा यह कुश्चन आप नोट डाउन जरूर करेंगे अगला जो फॉर्मेट है यानि कि अगला जो कुश्चन का फार्मेट व में आप लोगों को लिखना है इसके बारे में ठीक है यह याद रहे आपको अगला आपको मिल जाएगा दूसरा नंबर कोश्चन लिखा कि समाजिक अस्तिकन के प्रमुक्सिधांतों की ब्याक्या कीजिए तो जो समाजिक अस्तिकन के जो प्रमुक्सिधांत है ज्यान में जिसके प्रमुक्ष धांद है उसके आप लोगों को ब्याक्ख्या लिखना है अगला कोईश्चन है कि समाजी गसीलता से आप क्या समझते हैं इसके प्रकार बताईए तो समाजी गसीलता से आपको क्या समझ में आया समाज में क्या गती हुई है क्या बढ़ोत्री हुई है इस को आप क्या समझते हैं ठीक है और इसके प्रकार बताए को इसे प्रकार हो सकते हैं आप अपने एकोडिंग ठीक है तो बहुत ही इंप्वाटन मैंने कोश्चिन आप लोगों को बताया अगर आप लोग ध्यान से सारे का एंसर करेंगे ढूड़ेंगे और लिखे रखेंगे न इन में से आप लोगों को जैसे कि एक समाजिक अस्तिकरण या फिर समाधिक गत्सीलता के परिभासा यह कोश्चन आने ही आने है यानि इस पूरे का पूरे माडल पेपर से माडल कोश्चन पेपर से आपके दस से पंदा नंबर किलियर हो जाएंगे अगर एंसर याद करके स सब्सक्राइब होंगे तो आप लोग कमेंट सेक्सिय में जरूर बताएगा और इन सभी का जो भी लगुत्रे या विस्तित उत्रे कोश्चन है अगर आप लोग कहेंगे तो इनका सभी का एंसर में करके ठीक है पूरा पीडिया बना की टेलिग्राम पे डाल दूंगा तो आ आप लोग वहां से असानी से पढ़ा करिए ठीक है ठीक है अगर आपका कोई कोश्चन है कोश्च जाओ दे कमेंट करके पूचेगा मिलते हैं ने स्ट वीडियों तब तक के लिए जये हिन दोस्तों